वरांटी में ग्यानवापी विवाद के बीच जिला अदालत में सर्वे की रिपोर्ट पेश कर दी गई है कोड कमिशनर विचाल सिंग ने अदालत को सर्वे रिपोर्ट सौंपी रिपोर्ट 10 से 15 पन्नों की है इसमें वीडियो तस्वीरें और कई तरह के कागजाद भी शामिल है वही दूसरी और सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई हुई सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने निचली अदालत के आदेश देने पर कल तक रोक लगा दी कल दोपहर तीन बजे सुप्रीम कोर्ट में फिर से इस मामले पर सुनवाई होगी सुप्रीम कोर्ट की निर्देश के बाद जिला अदालत ने भी ग्यानवापी केस में सुनवाई की तारीख आगे बढ़ा दी है अब 23 माई को वारानसी की अदालत में इस पर सुनवाई हो सकती है ग्यानवापी में तीन दिन तक हुए सरवे की रिपोर्ट मीडिया में भी लीक हो गई रिपोर्ट में दावा किया गया है कि दिवार पर पान के पत्ते के आकार के 6 फूल के आकरिती मिली है करीब 8-8 फीट के 4 पुराने खंबो का जिक्र है खंबो पर घंटी, कलश, फूल के आकरिती की बात कही गई है एक खंबे पर कुछ लाइने लिखी हुई है, लेकिन वो पढ़ी नहीं जा सकती दावा है कि तहकाने में दर्वाजे के पास भगवान की फोटो मिली है जिस पर मिट्टी जमी थी तहकाने की सभी दिवारें और पिलर पानी से भीगे हुए थे रिपोर्ट के मुताबिक तहकाने में सौ नई इटे भी मिली है तो वहीं दावा है कि नंदी की मूर्ती के सामने व्यास जी का तहकाना है व्यास जी के कमरे में दूसरे खंबे पर त्रिशूल के निशान का दावा है नंदी की मूर्ती से 18 फीट की दूरी पर तहखाने में एक खुला रास्ता मिला है जिस पर कोई दर्वाजा नहीं था इसकी उपरी चोखट पर घंटी लगी हुई है बीवार पर तीन कमल के फूल भी मिले है जिसके उपर स्वास्तिक के निशान होने की बात कही जा रही है इससे पहले पूर्व कोट कमिशनर अजय मिश्रा की एक रिपोर्ट भी लीख हुई थी और उस रिपोर्ट में भी कुछ इसी तरह के दावे थे समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने ज्यानवापी मुद्दे पर चुक्पी तोड़ी तो नया विवाद शुरू हो गया ज्यानवापी के मुद्दे पर अखिलेश यादव ने जो कुछ कहा उसे हिंदू आस्थावानों ने अपमान करार दिया है यही नहीं अखिलेश ने ज्यानवापी मुद्दे का नाम लिये बिना ही उसे अयोध्या विवाद से जोड़ दिया और बीजेपी पर डराने की राजनीती करने का आरोप लगाया अखिलेश के बयान पर सियासी घमासान छिड़ते देर नहीं लगी और कानपुर में बीजेपी युवा मोर्चा के कारेकरता विरोध जताने सडकों पर उतर पड़े बीजेपी ने समाजवादी पार्टी को रामभक्तों पर गोली चलाने वाला दल बता कर अखिलेश पर पलटवार किया मतुरा में श्रीकृष्ण जन्मुभूमी विवाद में लोवर कोट ने रिवीजिन पिटीशन मन्जूर कर ली है जिला जज ने श्रीकृष्ण जन्मस्थान मंदिर बनाम शाही ईदगाह मस्जद मामले की लोवर कोट में सुनवाई शुरू करने का आदेश दिया अब इस पर एक जुलाई को सुनवाई हो सकती है इसके साथ ही कोट ने सितंबर 2020 में मुकदमे को खारिच करने वाली दीवानी अदालत के आदेश को पलट दिया है याचिका छे लोगों ने दाखिल की है जिसमें कई मांगे रखी गई है इस याचिका के मुताबिक श्रीकृष्ण विराजमान की कुल 13.371 जमीन में से 2.371 जमीन पर शाही इदगाह मस्जिद है उस जमीन का कबजा भी हिंदु पक्ष को दिया जाए 1968 में हुए समझोते को रद किया जाए और कोट की निगरानी में जन्म भूमी परिसर की खुदाई करवा कर जाच रिपोर्ट तलब की जाए विवादित स्थल पर CCTV लगवाए जाए सुनवाई की इस मंजूरी पर असदूदी नोवैसी ने सवाल उठाए है हिंदो पक्ष के मुताबिक मतुरा में भी औरंगजेब ने केशव राय मंदिर को गिरा कर शाही मस्जिद बनवाई थी और उसी मस्जिद के नीचे वो जगहा है जहां श्रीकृष्ण का जन्म हुआ था कॉंग्रस नेका नवजोट सिंग सिध्धू को सुप्रीम कोट ने 34 साल पुराने रोड रेज के एक मामले में सजा सुनाई है सुप्रीम कोट ने सिध्धू को एक साल की जेल की सजा सुनाई है सिध्धू ने कोट के फैसले पर कुछ भी कहने से इनकार कर दिया 34 साल पहले हुई इस घटना में 65 साल के बुजर्ग गुर्णाम सिंग की मौत हो गई थी इस मामले में निचली अदालत ने सिध्धू को बरी कर दिया था इस फैसले के खिलाफ पीडिक परिवार ने सुप्रीम कोट में अपील की जिसके बाद सुप्रीम कोट ने सिध्धू पर 1000 रुपे का जुर्माना लगाया था लेकिन पीडित परिवार की पुनर विचार याचिका पर सुप्रीम कोट ने आज सिध्धू को एक साल की सजा सुना दी सिध्धू को सजा का आदेश आने के साथ ही कॉंग्रस के अंदर उनको पार्टी से बाहर करने की मांग उठने लगी है पंजाब कॉंग्रस के पूर्वध्यक्ष सुनील जाखड आज भारतिय जनता पार्टी में शामिल हो गए बीजेपी के राश्च्टि अध्यक्ष जेपी नड्डा ने दिल्ली में पार्टी मुख्याले में सुनील जाखड को भगवा अंगुवस्तर पहनाने के साथ उनको पार्टी की सदर्सिता दिल्वाई बीजेपी में शामिल होने के बाद सुनील जाखड ने प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और ग्री मंतरी आमिच्छा को धन्यवाद देते हुए कॉंग्रिस पर निशाना साधा कि सुनील जाखड ने राजनिती को निजी स्वार्थ के लिए इस्तेमाल नहीं किया वही बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा ने कहा कि जाखड के आने से पंजाब में बीजेपी मजबूत होगी मुझे पूरा विश्वास है कि वह हम सब के साथ मिलकर के हम पंजाब को एक नए मुकाम पर ले जाएंगे और राष्ट्रवादी ताकतों को मजबूत करमे में उनका अनुभव का हम सदुपयोग करेंगे